So hi everyone, so let us have a look at the Google Kickstart <clears throat> Round A 2021 problem number 3, we, uh, whose name is Rabbit's House. ठीक है, Rabbit House. ठीक है, तो पहले क्वेश्चन को समझ लेते हैं, बाद में कैसे अप्रोच करना है, क्या सोल्यूशन है, क्या कंसेप्ट है वो देखेंगे, और जो कोड है वो मैंने कमेंट में प्रोवाइड किया है। ठीक, problem is Barbara got really great, uh, good grades in school last year, so her parents decided to gift her with a pet rabbit. She was so excited that she built a house for the rabbit, which can be seen as a 2D grid with R rows and C columns. ठीक है, तो ये जो हाउस है वो R number of rows है और C number of columns है। ठीक है, okay. Rabbits love to jump, so Barbara stacked several boxes on several cells of the grid. Each box is a cube with equal dimension which match exactly the dimension of a cell of the grid. ठीक है, तो ये मान लीजिए ये अगर ग्रिड है तो इन पे एग्जैक्ट सभी सेल्स का साइज सेम है, तो इन पे इस तरह के एग्जैक्टली इस साइज के बॉक्सेस रखे गए हैं one top of the other by Barbara on some of the cells. ठीक है, क्योंकि रैबिट को जंप करना पसंद है तो उसके लिए, ताकि वो जंप कर सके। However, Barbara soon realizes that it may be dangerous for the rabbit to make jumps of height greater than one box. So she decides to avoid that by making some adjustment to the module. ठीक है, तो एक से ज़्यादा, जैसे कि मान लीजिए यहाँ पे दो बॉक्सेस रखे हैं और यहाँ पे चार रखे हैं, तो यहाँ से यहाँ जंप करेगा तो टू की हाइट इंक्रीज होगी, यहाँ से यहाँ जंप करेगा तो टू की हाइट डिक्रीज होगी। ठीक है, तो ये रैबिट के लिए डेंजरस है। तो अब इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए बारबरा ने कुछ एडजस्टमेंट करने का प्लान किया है। For every pair of adjacent cell, Barbara would like their absolute difference in the height to be at most one box. Two cells are called adjacent if they share a common size. ठीक है, तो अगर ऐसा कुछ है तो उसने कोशिश की है कि इन दोनों की साइज का जो डिफरेंस है वो टू से डिक्रीज करके वन या तो ज़ीरो कर दिया जाए। मैक्सिमम डिफरेंस वन होना चाहिए, ज़ीरो भी अलाउड है। ठीक है, As all the boxes are super glued, Barbara cannot remove any boxes that are there initially. However, she can add boxes on top of them. She can add as many boxes as she wants to as many shells as she wants. Determine the minimum number of boxes to be added. ठीक है, तो अब जैसे ये एग्जांपल है टू और फोर का, ठीक है, तो अभी अगर हम इन दोनों शेल्स को देखें, बाकी सब नहीं देखें, तो एक तो तरीका है कि ये फोर का थ्री कर दो, लेकिन क्या बोला है कि ये बहुत अच्छी तरह से ग्लूड है, ठीक है, चिपकाया गया है, तो इसको हम निकाल नहीं सकते, हम नए बॉक्सेस ऐड कर सकते हैं। तो अगर यहाँ पे हम एक बॉक्स ऐड कर देंगे तो ये थ्री हो जाएगा, तो अब डिफरेंस कितना हो गया, वन, तो ये अलाउड है। ठीक है, तो इसी तरह से हम कितने कोई भी शेल्स में कितने भी बॉक्स ऐड कर सकते हैं। तो हमें पूछा गया है कि मिनिमम कितने बॉक्सेस ऐड करने पड़ेंगे ओवरऑल ताकि ये जो कंडीशन है maximum difference between adjacent cells one हो, ये सेटिस्फाई हो, ठीक है। तो अब यहाँ पे मैं एक एग्जांपल से स्टार्ट करता हूँ, उसके बाद आगे समझेंगे और एक एग्जांपल जो सैम्पल टेस्ट केस में दिया गया है वो भी देख लेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे एक बात समझिए, जैसे कि मान लीजिए यहाँ पे एट है, ठीक है, अब यहाँ पे फाइव है, यहाँ पे फोर है, वन टू कुछ भी ले लीजिए, थ्री एट सेवन एंड सिक्स, ठीक है। तो एक बात समझिए कि हम जब एडजस्टमेंट करने जाएंगे तो जो मैक्स वैल्यू होगी पूरे ग्रिड में से उससे ज़्यादा वैल्यू कभी होगी ही नहीं, ठीक है। मतलब कि अगर इसको मुझे कन्वर्ट करना है तो मान लो अगर मैं सबको एट कर दूं तो ये भी वैलिड है। हालांकि इसमें हमारा आंसर नहीं होगा, minimum number of boxes add नहीं होंगे, इसमें ज़्यादा होंगे, बट मैं यहाँ पे एक पॉइंट क्लियर करने की कोशिश कर रहा हूँ कि जो मैक्स वैल्यू होगी, ठीक है, उससे ज़्यादा कभी नहीं होगा, ठीक है। तो इसमें और इसमें जितने कितने नंबर ऑफ बॉक्सेस चाहिए होंगे, eight minus four, eight minus one plus eight minus two and so on, ठीक है। अब मान लीजिए मैं कहीं पे टेन कर देता हूँ, तो अब इसकी वजह से बाकी सबको भी एटलीस्ट नाइन करना पड़ेगा, इसको नाइन, इसको नाइन, इसको नाइन, इसको नाइन, ठीक है, ये तो एट चल जाएगा। तो अब डिफरेंस क्या रहेगा, eight minus four plus nine minus one plus eight minus two, यहाँ पे टेन माइनस एट, तो ये जो सारे एट थे उससे तो ज़्यादा हो गया डिफरेंस, ठीक है। तो एक बात तो समझ में आ गई कि जो मैक्सिमम वैल्यू है उससे आगे कभी जाना ही नहीं है, ठीक है, ठीक है। अब एक दूसरा, पहला पॉइंट ये क्लियर हो गया, अब दूसरा पॉइंट एक देखते हैं। मान लीजिए ये है, यहाँ पे है सेवन, यहाँ पे है आ, एक सेकंड, ये मान लीजिए सेवन है, ये यहाँ पे नाइन है, ठीक है, और ये है वन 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 वन। अब ये नाइन है तो मैं क्या करता हूँ, मैं यहाँ पे एट कर देता हूँ। यहाँ पे हम क्या क्या रख सकते हैं, एट रख सकते हैं, नाइन रख सकते हैं, टेन रख सकते हैं, लेकिन मिनिमम नंबर ऑफ बॉक्स किस में ऐड करने पड़ेंगे, एट में। वन से एट जाने में सेवन बॉक्स ऐड करने पड़ेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने एट कर दिया। अब यहाँ पे जैसे मैंने एट किया, यहाँ पे मुझे, सॉरी, चलो ठीक है, अब अब मुझे लगा कि यहाँ पे सेवन कर देते हैं, ठीक है, तो ये मैंने सेवन कर दिया। अब यहाँ पे मुझे लगा सिक्स कर देते हैं, ये यहाँ पे मुझे लगा फाइव कर देते हैं, यहाँ पे मुझे लगा फोर कर देते हैं, बट फोर फिर यहाँ पे सेटिस्फाई नहीं हो रहा, ठीक है, तो यहाँ पे सिक्स कर देंगे।
ठीक है। यहाँ पे सिक्स कर देंगे तो ये भी सेटिस्फाई हो गया, वो भी सेटिस्फाई हो गया, चलो वो भी ठीक है। तो यहाँ पे हमें समझ में क्या आता है, अगर थोड़ा और डीपली समझना है, ये अगर सेवन होता, ये वन वन ही होते तो ये फोर, ये थ्री, ठीक है। तो बेटर जब यहाँ पे सेवन था तब यहाँ पे अगर हम सेवन को सिक्स कर देते हैं, ठीक है, क्योंकि अब तो इसको सिक्स करना ही पड़ रहा है। अब इसको सिक्स किया तो इसको क्या करना पड़ेगा, फाइव, अब जाके ये वैलिड हुआ है, ठीक है। तो अगर हम ऐसे स्ट्रेट एडजस्टमेंट करने लगे कि जो मैक्सिमम है उसको एडजस्ट किया, फिर उसके पास वाले को, उसके पास वाले को, उसके पास वाले को, तो यहाँ पे अगर कोई बड़ी वैल्यू होगी तो बहुत प्रॉब्लम होगी। जैसे कि यहाँ पे नाइन हो गया तो अब थ्री से पहले एट करना पड़ेगा, फिर इसको क्या करना पड़ेगा, वापस सेवन करना पड़ेगा। यहाँ पे थ्री आया था ना, अब इसको एट करना पड़ेगा, इसको सेवन करना पड़ेगा, इसको सिक्स करना पड़ेगा, तो अब जाके वैलिड हुई। तो बेटर है कि जो सबसे बड़ी वैल्यू है एट मोमेंट उसको हम चेक करें। कहने का क्या मतलब है कि अगर हम सेम एग्जांपल लें, ये नाइन है, ठीक है, ये एट है, ये one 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 one, तो मैक्सिमम ये है एट, सॉरी नाइन, तो इसके आसपास चेक करें तो इसको एट कर देंगे, ठीक है। अब ये एट है तो इसको सेवन कर देंगे। अब ये दोनों तो चेक हो गई है, अब ये इतनी बाकी है, इनके एडजस्ट एडजसेंट चेक करने बाकी है, ये दोनों तो वैलिड हो गई है। तो इसको चेक करने की बजाय अगर हम इसको चेक करें तो यहाँ पे हम पहले ही सेवन डाल देंगे, ठीक है। अब दोनों सेवन है तो ये सिक्स हो जाएगा, यहाँ पे ये सिक्स हो जाएगा, तो ये वैलिड हो गया। तो कहने का मतलब क्या है कि जो मैक्सिमम है उससे कभी वैल्यू बढ़ने वाली नहीं है, वो पहले पॉइंट में हमने बात कर लिया। तो अगर हम जो एट प्रेजेंट मैक्सिमम वैल्यू है पूरे ग्रिड में और जो ग्रिड जो सेल विजिटेड नहीं है उस सेल को स्टार्ट करके उसके जो आसपास के चार चीज़ें उसको हम कंपेयर कर दें, ठीक है, और उनमें जो भी चेंजेस रिक्वायर्ड हो वो कर दे तो हमें मिनिमम नंबर ऑफ मूव्स मिल जाएंगे, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे मान लो नाइन दिया है, ठीक है, यहाँ पे वन है, यहाँ पे टू है, यहाँ पे सिक्स है, यहाँ पे वन है, इसको कुछ भी ले लो अभी के लिए, एट ले लो मान लो, एट एट या तो फिर सेवन सिक्स एट। तो इसके एडजेसेंट को हम देखेंगे कि ये वैलिड नहीं है तो यहाँ पे मैं एट कर दूंगा, ठीक है। अब जब मैंने इसके सारे एडजेसेंट को चेक कर लिया है तो एक बात तो श्योर है कि ये वैल्यूज ये मैक्सिमम थी, ये उससे एक कम होगी या इक्वल होगी इसकी एडजेसेंट्स, ठीक है।
तो अब हम जब ये विजिट करेंगे तो इसको तो चेंज करना ही नहीं पड़ेगा, ठीक है। अब बाकी के एडजस्ट एडजेसेंट को चेक करना पड़ेगा, ठीक है। और ये भी श्योर है कि अगर कोई एडजेसेंट विजिटेड नहीं है, इसका कोई एडजेसेंट जैसे कि ये तो विजिटेड है, ये विजिटेड नहीं है तो वो उससे कम ही होगा, ठीक है। तो इसको वापस चेंज करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो हम क्या करेंगे, एक प्रायोरिटी क्यू रखेंगे जिसमें कि हम मैक्सिमम जो वैल्यू होगी उसको सबसे पहले इवेल्युएट करेंगे, फिर उसके एडजेसेंट को चेंज करेंगे, उसके बाद पूरे ग्रिड में जो मैक्सिमम वैल्यू होगी और अनविजिटेड सेल होगा उसको इवेल्युएट करेंगे, ठीक है। जो एग्जाम्पल दिया गया है सैम्पल टेस्ट केस में उसको समझते हैं। जैसे कि ये दिया गया है three three zero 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 two zero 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 zero, ठीक है। तो यहाँ पे प्रायोरिटी क्यू, प्रायोरिटी क्यू में प्रायोरिटी किसके बेसिस पे होगी, ये जो वैल्यू है उसके बेसिस पे होगी। तो प्रायोरिटी क्यू में क्या क्या होगा, ये अगर वन बेस्ड इंडेक्स रख दे तो हमारी प्रायोरिटी क्यू में सबसे पहली वैल्यू क्या होगी, टू कॉमा इंडेक्स क्या है टू कॉमा टू, ठीक है। उसके बाद सारे ज़ीरो ही है, ठीक है। तो zero comma one comma one, zero comma one comma two, zero comma one comma three, zero comma two comma one, zero comma two comma three, zero comma three comma one, zero comma three comma two, zero comma three comma three, ठीक है। तो अब इसको हम इवेल्युएट करेंगे, हम देखेंगे कि इसके एडजेसेंट में कोई ऐसा है जो अनविजिटेड है और जिसकी वैल्यू इसके साथ डिफरेंस लेंगे तो वन से ज़्यादा है, तो ये चारों है, ठीक है। तो इन चारों की वैल्यू हम वन कर देंगे, ठीक है, क्योंकि हमें मिनिमम स्टेप्स चाहिए, वरना टू भी कर सकते थे, ठीक है। वन हो गई। अब ये विजिटेड हो गया। अब ये जो है आ, ये है वन कॉमा टू, तो अब जब प्रायोरिटी क्यू मॉडिफाई करेंगे तो सबसे आगे क्या हो जाएगा, यहाँ पे one comma one comma two, one comma two comma one, one comma two comma three, one comma three comma two. लेकिन ये सेल्स तो क्यू में ऑलरेडी है, हालांकि विजिटेड नहीं है लेकिन क्यू में ऑलरेडी है। तो एक डाउट ये आएगा कि ऐसे हम चेंज करते रहेंगे तो रिपीटेटिव जो एलिमेंट्स है वो क्यू में ऐड होते जाएंगे, तो कहीं टाइम लिमिट एक्सीड तो नहीं हो जाएगी। लेकिन टाइम लिमिट एक्सीड नहीं होगी, क्यों? क्योंकि एक एलिमेंट है वो मैक्सिमम दो बार ही क्यू में आएगा। एक बार इनिशियली हम जब डालेंगे तब, और दूसरी बार अगर मान लीजिए यहाँ पे नाइन है, ठीक है। तो इसको हम एट कर देंगे। अब जब हम इसको क्यू में डालेंगे तो एक बात तो श्योर है कि इसका जो मैक्सिमम एडजेसेंट है वो नाइन है, क्योंकि अगर टेन होता तो इसको नाइन करते थे और नाइन से बड़ी जो भी वैल्यू है वो ऑलरेडी विजिटेड है। तो इसका मैक्सिमम एडजेसेंट जब नाइन है, वो विजिट हो गया है, इसकी खुद की वैल्यू एट है, तो कोई चांस ही नहीं है अब बचता आसपास के एलिमेंट्स के कारण। सपोज यहाँ पे वन है या तो फिर इतना ही ले ले, कोई चांस ही नहीं बचता कि इसकी वैल्यू को वापस ऐड करना पड़े, ठीक है। तो मैक्सिमम कोई भी एक सेल है वो क्यू में दो बार आएगा, ठीक है। और एक बार जब यहाँ से अब जैसे कि क्यू में से हम one comma one comma two निकालेंगे, ठीक है, तो इसको हम विजिटेड मार्क कर देंगे ताकि जब वापस वन कॉमा टू आए तो इसको हम सिंपली निगलेक्ट कर देंगे। अब यहाँ पे देखिए ये one comma one comma two, ठीक है, तो इसके एडजेसेंट में देखें ये इनिशियल था, इसके एडजेसेंट में देखें तो ये डिफरेंस वन का, डिफरेंस वन का या डिफरेंस वन का तो कोई बात नहीं, अलाउड है, निकाल दो। टू कॉमा वन सेम, ठीक है, two comma three, three comma two, ठीक है। अब ये चार बचे, ठीक है, ये ये वापस आएंगे क्यू में लेकिन उनको हम निगलेक्ट कर देंगे क्योंकि वो ऑलरेडी विजिटेड है। अब इनको चेक करेंगे तो ये भी वैलिड है, ये भी वैलिड है, ये भी वैलिड है, ये भी वैलिड है, ठीक है। तो क्यू जब तक एम्प्टी नहीं हो जाती तब तक ये प्रोसेस हम करेंगे, ठीक है। तो इसमें कितने स्टेप्स लगे, चार, क्योंकि यहाँ पे एक बॉक्स डाला, एक एक एक, sorry minimum number of boxes कितने हुए, वो हमारा आंसर हो गया। कोड जो है वो मैंने कमेंट में प्रोवाइड किया है।
तो यहाँ पे टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या हो गई, मैक्सिमम अगर देखें तो नंबर ऑफ टेस्ट केसेस है हंड्रेड, ठीक है, और ये तो जो बॉक्स की वैल्यू है वो है, उसका कुछ लेना देना नहीं है। आर और सी थ्री हंड्रेड है, तो आर क्रॉस थ्री कितना हो जाएगा,
नाइन इंटू टेन की पावर फोर, और एक कोई भी शेल है वो मैक्सिमम दो बार आ सकता है क्यू में, ये हो जाएगा एटीन इंटू टेन की पावर सिक्स, इजीली हम कर सकते हैं।